जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। vastu परामर्श किस प्रकार करना, vastu कंसल्टेंसी कैसे करना, उसको देखने का समझने का प्रयास कर रहे हैं। साथ ही साथ vastu remedies को भी देख रहे हैं, दोष और उनका निराकरण। तो पहली इकाई में, पहले पार्ट में अपन ने देखा कि कैसे office, factory, industry well ventilated होना चाहिए, जहां भी व्यक्ति बैठता है, रहता है, सोता है। और दूसरे में ये देखा, समझा जाना कि किस प्रकार से वो स्थान में यदि सीपेज हो, सीलन हो, नमी हो, तो उससे कैसे दोष उत्पन्न होते हैं। आज की इकाई में, आज के पाठ में अपन समझेंगे कि जो मुख्य द्वार है उसके सामने किसी भी प्रकार का वेध नहीं होना चाहिए, ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए। तो जैसे कोई पार्टी है, क्लाइंट है, उसने अपने को बुलाया और ये कहा कि देखो भाई, हमारी ये जो प्रॉपर्टी है वो मेन रोड पर है, मेन रोड पर, हाईवे पर है, हाईवे पर, और उसको हमको सेल करना है, उसको हमको बेचना है, हम बेचना चाहते हैं उसको। और प्राइम प्रॉपर्टी होते हुए भी हमको जो उसका मूल्य है, दाम है, कीमत है, वो नहीं मिल पा रही है प्रॉपर। तो पहली नज़र में जब अपन देखते हैं, मान लो कोई प्लान भेज दे, तो ये तो हमने साइट विजिट की है, तो प्लान तो उस समय हमने गूगल मैप से बाद में देखा है ना, लेकिन सबसे पहले ये पूछा कि क्या आसपास कोई नाला लगा हुआ है क्या, तो उन्होंने बताया हाँ, इस तरफ ये एक नाला है, नाला इस तरफ जो है वो एक नाला है, इधर एक नाला जा रहा है, एक नाला जा रहा है। हमने कहा ठीक है। तो ऐसा नाला उन्होंने बताया कि यहाँ जो है वो एक नाला इस तरफ जा रहा है। फिर उसके बाद जब साइट पे पहुँचे और देखा तो यहाँ नाला है, तो पहला दोष हुआ नाले का। तो हमने पूछा भाई यहाँ सर्प वगैरह आते हैं क्या, तो उन्होंने कहा हाँ आते हैं। तो हमने कहा उसका उपाय जो है वो कॉपर वायर के थ्रू करना चाहिए। फिर दूसरा जो सवाल था कि इसका जो शेप है वो प्रॉपर नहीं है, इसका जो आकार है वो ठीक नहीं है, तो उसको अपन सामान्य रूप से जो करेक्शन करते हैं वो कॉपर वायर से उसका जो शेप है उसको रेगुलर करते हैं, या ये जितने कॉर्नर्स हैं, जितने ये कॉर्नर्स हैं, कोने हैं, उनके ऊपर सामान्य रूप से कलश इत्यादि को स्थापित करते हैं।
ऐसा एक अपन ने अपना बना रखा है करेक्शन का तरीका कि जो कोण समकोण ना हो, विषम कोण हो, है ना। अभी रेगुलर शेप की बात नहीं कर रहे हैं, पेंटागन हेक्सागोन रेगुलर वाले की बात नहीं कर रहे हैं, आदि से चार्ज करना ये सामान्य रूप से अपन बता कुछ और है। तो जब इसके अपन ने मेन गेट को देखा तो इसका मेन गेट इसका यहाँ कहीं है, इस जगह पर इसका जो मेन गेट है वो यहाँ कहीं है, इस जगह पर। तो उसको अपन शुभ पद में दे सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं दे सकते, तो गेट को शुभ पद में दे सकते हैं। लेकिन जो मुख्य बात हम बताना चाह रहे हैं वो ये है कि इसके मेन गेट के सामने जब उसको देखा है ना, तो करीब करीब यहाँ तक, यहाँ तक वो क्या है, इतना रेक्टेंगुलर तो नहीं है, एक का है, ये ऑब्स्ट्रक्शन है, अवैध कब्जा है। ने क्या करा, बरसों पहले, 10 साल 15 साल पहले यहाँ पर थोड़ा सा छोटा सा एक मंदिर बनाया। फिर मंदिर बनाने के बाद, ये तो अतिक्रमण में था ही सही, फिर वहाँ मंदिर बनाने के बाद धीरे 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 उसका विस्तार, वो कहीं कुर्सी है, कहीं टेबल है, कहीं चबूतरा है, कहीं आंगन है, कहीं बैठने की व्यवस्था है, कहीं खप्पर है, वो बढ़ाते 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 यहाँ तक ले आया। तो ये जो मंदिर कह लो, अभी के केस में अपनी vastu की दृष्टि से अपन इंक्रोचमेंट भी कहते हैं इसको, हाईवे है ना ये, ये इंक्रोचमेंट कहते हैं। तो जो भी व्यक्ति ये करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी लेगा, वो ये चाहेगा कि हमारा ये जो प्लेस बने, जिसकी ओपनिंग रोड साइड पूरी है, काफ़ी है, उसके सामने कोई वेध ना हो, ऑब्स्ट्रक्शन ना हो। तो इसको किसी भी तरीके से यदि अपनी कोई जान है, पहचान है, सरकारी विभाग में अपन समझते हैं, हटवाना चाहिए, है ना। तो यहाँ मुख्य दोष क्या आया, ये ये वेद का आया, वेद का आया कि मुख्य द्वार जो है, मुख्य जो फ्रंटेज है, पूरा जो फ्रंट है, वो क्या है, वो बाधित है, बाधित, बाधित है। अब ये जो बात है ये प्लान में एकदम से समझ में नहीं आती है। अब आप कहोगे साहब गूगल मैप से हम देख लेंगे और वो सब कर लेंगे, ठीक है, अच्छी बात है, पर इसके लिए साइट विजिट आवश्यक है, साइट विजिट आवश्यक। और आपकी अब ये जो डिस्टेंस है ये कम से कम 40 फीट का है। ये जो यहाँ से यहाँ तक की दूरी है ये अप्रॉक्सीमेटली 40 फीट है, यानी ये दूर है, ऐसा नहीं है कि एकदम से पास में। तो उनको क्या सुझाव दिया कि भाई ये जो जितनी जगह है बची हुई, इसको आप पहले एक्वायर कर लो, एक्वायर कर लो मतलब उस पर फ्लोरिंग करा लो, टाइल्स लगा लो, कंक्रीट कर सकते हो तो कंक्रीट कर लो, ताकि वो आपका स्वयं का पोजीशन दिखे कि अब जो उसने बढ़ाना था बढ़ा लिया, जितना करना था कर लिया, पर यदि आपने उसको प्रॉपर नहीं करा, प्रॉपर नहीं समझा, इतनी जगह को फ्लोरिंग को आपने कवर वगैरह नहीं करा, तो ये जो है ये धीरे धीरे इधर भी बढ़ेगा, धीरे धीरे इधर भी बढ़ेगा, और आखिरी में ये होगा कि वो केवल पैसेज रहेगा आपको आने जाने का। तो जो वास्तविकता है, जो ग्राउंड रियलिटीज़ है, उसको ध्यान में रख कर निर्णय लेना चाहिए। तो यहाँ हम क्या करते हैं, हम यूजुअली कहते हैं कि भाई इधर पार्किंग वगैरह आपका स्टार्ट कर दो, इसको फ्लोरिंग बना के कवर कर दो, टाइल्स लगा दो, ताकि ये जो पूरा एरिया है ये प्रॉपर हो जाए। तो ऐसे केस में जो मुख्य दोष है, जो जो प्रॉपर्टी न बिकने का मुख्य कारण है, वो ये ऑब्स्ट्रक्शन है। तो अभी इतना ही कह के वाणी को विराम देते हैं। आगामी पाठ में, आगामी lesson में अपन किसी और विषय को लेने का प्रयास करेंगे कंसल्टेंसी में। तो जब भी कभी अपन परामर्श देने जाते हैं तो न केवल प्लॉट के अंदर बस की उस, बल्कि उसकी सराउंडिंग है, अप्रोच है, लोकेलिटी है, सोसाइटी है, इसका भी अपने को ध्यान रखना चाहिए। वास्तुशास्त्र में कहाँ लिखा है आप देखो, विश्वकर्मा प्रकाश अध्याय एक भूमि लक्षण, उसमें जब वो साइट सिलेक्शन की बात करते हैं तो ऐसे विषय को विस्तार से बताया है। तो अभी इतने कह के वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।